Hello and welcome to Hope Tushant. I hope you're in best of your health and spirit, and this is the most important video, most rational and probable schemes for UPSC pre 2024 examination. ऐसी ही एक वीडियो मैंने 2023 के लिए बनाई थी जिसका सक्सेस रेट 100% है, यानी 2023 के प्री में एक ही स्कीम से सवाल पूछा गया था एंड वो स्कीम मैंने आपको ऐसी ही एक वीडियो में जो 2023 में शूट की थी उसमें मैंने आपको बताया था कि वो स्कीम इंपॉर्टेंट है। और मैं हमेशा बोलता हूँ स्कीम में दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि कौन सी मिनिस्ट्री इन्वॉल्व है और दूसरा इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव क्या है। और स्कीम किसी न किसी के प्रॉब्लम को सॉल्व करती है और उस प्रॉब्लम से ही ऑब्जेक्टिव निकल के आता है। वो चीज़ें मैंने आपको एक्सप्लेन की थी। अगर आपको मैं दिखाऊं, ये 100% hit rate in UPSC pre 2023 Janani Suraksha Yojana के बारे में पूछा गया था। तो पहला स्टेटमेंट था कि इंटरवेंशन किसका है और दूसरा, तीसरा, चौथा स्टेटमेंट है ऑब्जेक्टिव क्या है, एम क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है। तो जो मैंने आपको पिछली बार भी बोला था कि मिनिस्ट्री एंड ऑब्जेक्टिव इंपॉर्टेंट होते हैं, वही चीज। और इसका अगर आप प्रूफ आपको देखना है तो आप ये वीडियो देख सकते हैं, most expected scheme for UPSC pre 2023 the ultimate approach, जहां पर मैंने जननी सुरक्षा योजना के बारे में बताया है, साथ में मिनिस्ट्री भी बताई थी और ऑब्जेक्टिव भी बताया था। I hope you got the point कि ये क्लेम करने के लिए नहीं है, बेसिकली आपको ये समझाने के लिए कि जो SCHEMES आपके लिए सिलेक्ट करके लाते हैं ये एग्जामिनर के माइंडसेट को समझने के बाद ये SCHEMES आपके लिए सिलेक्ट करते हैं। और ये वीडियो से आपको मिनिमम इनपुट पर मैक्सिमम आउटपुट मिलता है। आपको इसके अलावा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अगर ये SCHEMES, तो मैं आपको 500 600 SCHEMES नहीं बताऊंगा, I will just tell you 50, 55, 60 schemes, इससे ज्यादा SCHEMES नहीं बताऊंगा। और ये SCHEMES याद करना बड़ा आसान है क्योंकि जिस तरह से मैं आपको अप्रोच बताऊंगा, अगर वो अप्रोच आप फॉलो कर लेंगे तो SCHEMES बड़े आसान, आसानी से आपको तैयार भी हो जाएंगे। तो UPSC will not ask beyond this. 2023 में 100% हिट रेट है, don't worry, 2024 में भी। अब एग्जामिनर मेरे बगल में नहीं बैठा है, पर फिर भी जो एग्जामिनर के माइंडसेट को समझकर मुझे समझ में आता है वो SCHEMES मैं आपके लिए सिलेक्ट करके लाया हूं। और स्कीम इस ढंग से मैं आपको समझाऊंगा ताकि आप स्कीम कैसे पढ़ते हैं ये भी सीख जाए और ये भी सीख जाए कि क्या पूछता है और एग्जामिनेशन में आपका काम भी हो जाए। I hope you got the point कि ये वीडियो में हम क्या करने वाले हैं। अगर आप एक सिंसियर एंड सीरियस स्टूडेंट हैं, UPSC pre 2024 qualify करना चाहते हैं, तो ये वीडियो अंत तक देखिएगा और चीज़ों को बेहतर रूप में समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर आप सीरियस नहीं हैं तो यहाँ पर आपका कोई काम नहीं है। I hope you got the point. चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। तो ये SCHEMES लॉ होते क्या है? कोई भी एक्ट बनाया गया या कोई भी स्कीम बनाई गई या कोई भी लॉ के साथ भी स्कीम है, यानी एक लॉ है उसके बाद स्कीम बनाई गई है, यस, या कोई स्कीम है साथ में लॉ है, कुछ भी कॉम्बिनेशन हो सकता है। ये है क्या? ये किसी ना किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। तो एक्ट अगर आप कोई बना रहे हैं तो किसी ना किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, अगर आप मनरेगा, एमजी नरेगा एक्ट बना रहे हैं तो कोई ना कोई प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है। क्या रूरल एम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है। तो schemes are nothing but a solution to a problem. तो कोई एक प्रॉब्लम है जिसका सॉल्यूशन देते हैं, वो सॉल्यूशन लॉ हो सकता है, वो सॉल्यूशन स्कीम हो सकता है, या लॉ प्लस स्कीम का कॉम्बिनेशन भी वो सॉल्यूशन हो सकता है। तो schemes are simply solutions of the problem. तो अगर आपको स्कीम को समझना है तो पहले प्रॉब्लम समझना पड़ेगा, तब सॉल्यूशन समझ जाएंगे आप। तो ऑब्जेक्टिव समझने में बिल्कुल you know दिक्कत नहीं होगी, अगर आप प्रॉब्लम समझ लें तो सॉल्यूशन ही ऑब्जेक्टिव है। I hope you got the point. तो SCHEMES कैसे होती हैं?
भाई अगर आप देखें गवर्नमेंट स्कीम तीन तरह की होती है। पहली central sector scheme. Centrally sector scheme का मतलब होता है कि these are fully funded by the central government, ये पूरी तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट फंड करती है and usually on the union list and they are not the grass root level scheme. यानी ये यूनियन लिस्ट के सब्जेक्ट पे बनाई जाती हैं ये SCHEMES और साथ में ये ग्रास रूट लेवल को नहीं देखते हैं। Example Bharat net, PM Mudra Yojana, these are the example जहां पर यूनियन गवर्नमेंट पूरी तरह से फंड करती है। That is called fully central government funded by the central government, they are called central sector scheme. दूसरी तरह की SCHEMES होती हैं सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। आपको मैं स्पॉन्सर कर रहा हूं मतलब आप भी, मैं भी पैसा दे रहा हूं, आपके पास भी कुछ होगा, which means centrally sponsored scheme का मतलब है कि सेंटर प्लस स्टेट दोनों पैसा देते हैं। यानी यहां पर ये रेशियो अलग हो सकता है पर सेंटर भी कंट्रीब्यूट करेगा, स्टेट भी कंट्रीब्यूशन करेगा। और इसी सेंट्रल, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम में कई तरह की स्कीम होती है, जैसे कि core of the core scheme. Core of the core scheme का मतलब है कि कुछ कंट्रीब्यूशन स्टेट देगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है, तो एटलीस्ट 25% स्टेट कंट्रीब्यूशन होगा and these are for main purpose like social inclusion के लिए, सोशल प्रोटेक्शन के लिए। एग्जाम्पल मनरेगा, जहां पर 75:25 का रेशियो है, 75% जो पैसा है, फंड है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट देती है, 25% स्टेट गवर्नमेंट देती है। These are called core of the core. तो अगर ये कोर है तो this is the core of the core. ये SCHEMES बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी SCHEMES होती है कोर SCHEMES. कोर मतलब सेंट्रल स्टेट दोनों पैसा देंगे पर सिक्सटी टू फोर्टी के रेशियो में पैसा देंगे। यहाँ पर ये SCHEMES डेवलपमेंटल नेचर की होती हैं, जहां पर डेवलपमेंट कर सकते हैं, जैसे कि एमडीएम स्कीम हो गई, mid day meal, Swachh Bharat mission, ये सब क्या है, कोर SCHEMES हैं। और कुछ होती हैं optional schemes, optional for state to implement. ये स्टेट के ऊपर छोड़ दिया था कि ये स्कीम आपको करना है तो करिए, नहीं करना है तो मत करिए, लेकिन अगर आप करना चाहते हो तो 50% कॉस्ट आपको बियर करना पड़ेगा। मतलब स्टेट के ऊपर ऑप्शनल है, स्टेट ऑप्ट करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते। अगर स्टेट ने ऑप्ट किया तब 50% पैसा स्टेट को देना है and 50 will be funded by the central government. Like border area development programmes, जहां पर जो स्टेट कहते हैं कि हमको भी डेवलप करना है बॉर्डर एरिया, वो 50% पैसा देते हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट भी 50% पैसा देती है। तो there are three kinds of scheme, core of the core, core and optional scheme in the centrally sponsored scheme. Core of the core है तो सेंट्रल गवर्नमेंट ज्यादा पैसा देता है, कोर स्कीम है तो सिक्सटी टू फोर्टी का रेशियो रहता है, ऑप्शनल स्कीम है तो फिफ्टी टू फिफ्टी का रेशियो होता है अगर स्टेट गवर्नमेंट ऑप्ट करना चाहती है। And then comes the state level schemes. ये स्टेट गवर्नमेंट के लिए होती है और ये एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट कौन सी स्कीम है? Central sector scheme and centrally sponsored scheme. लेकिन क्या यूपीएससी क्या फंडिंग का रेशियो पूछता है? कोई भी ऐसा सवाल नहीं है जहां पर यूपीएससी फंडिंग का रेशियो पूछता है, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे पर्सपेक्टिव से, पर समझने के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है कि सेंट्रल सेक्टर है या सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। रेशियो नहीं पूछेगा कि कोर ऑफ द कोर है या कोर है या ऑप्शनल है, ऐसा कुछ नहीं पूछेगा, पर हाँ सेंट्रल सेक्टर है कि सेंट्रल स्पॉन्सर्ड है, ये थोड़ा सा आपके दिमाग में होना चाहिए। I hope you got the point. Central sector मतलब fully funded by the central government and centrally sponsored मतलब कि सेंटर और स्टेट दोनों का कंट्रीब्यूशन है। साथ में यहां पर समझिए तीन टाइप की स्कीम होती है। मिशन मोड का मतलब है, मिशन मोड स्कीम है कोई, इसका मतलब है कि किसी एक डेट तक उसको करना है। लाइक एक तम, एक समय पर स्कीम थी कि doubling the farmer income by 2022, तो 2022 तक इनकम डबल करनी थी। 2047 का कुछ एम है, which means these are mission mode scheme, कि कोई मिशन है कि इतने दिनों में ये काम करना है, they are called mission mode scheme. Second type of scheme is flagship schemes. तो फ्लैगशिप SCHEMES वो होती हैं जहां पर गवर जो you know ministry होती है ज्यादातर फंड जो है वो उस स्कीम को देती है। तो जहां पर मोस्टली फंड जाता है those schemes are called flagship schemes. And then comes the umbrella schemes, जहां पर 4 5 6 SCHEMES को मर्ज करके एक स्कीम के अंदर लिया जाता है, इसको कहते हैं हम umbrella scheme. I hope you got the point कि mission mode schemes, flagship schemes and the umbrella schemes, ये काइंड की SCHEMES होती हैं। तो थोड़ा सा स्कीम का मैंने स्टैटिक भी समझा दिया कि सेंट्रल सेंटर सेक्टर क्या होता है, सेंट्रल स्पॉन्सर्ड क्या होता है, mission mode, flagship, umbrella scheme, core of the core, core optional scheme, state level government schemes, ये सब क्या होता है, थोड़ा सा आपको ओवरव्यू आपको समझ में आ गया। अब आइए चलते हैं मेन मुद्दे पे, जहां पर हम ये समझेंगे कि SCHEMES कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट है और उसकी प्रॉब्लम क्या है, किस प्रॉब्लम को सॉल्व करती है। चलिए लॉजिक भी समझेंगे। तो schemes are what? Schemes are solution to different problems. और उसके पहले मैं आपको बता दूं कि अगर यहाँ पर you know MAHAPACK एक ऑफर चल रहा है, अगर आप Mindset Builder Program बाय करेंगे, जो कि एक बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है जहां पर सीडीएस, सीएपीएफ, UPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व किया है, वो भी ढंग से सॉल्व किया है, सही तरीके से सॉल्व किया है, आपको तरीका समझाया किस तरह से सॉल्व करना है, और आपको ECONOMY COURSE फ्री में मिलेगा। तो अगर आप Mindset Builder Program बाय करेंगे, buy one, then you will get economy course for prelims 2024 for free of cost. लेकिन ये फ्री है, इसका मतलब ये नहीं कि इसके अंदर वैल्यू नहीं है, वैल्यू बहुत है। 90% प्लस एक्यूरेसी आएगी अगर आप ये इकोनॉमी का कोर्स करेंगे। एग्जामिनेशन में आपकी एक्यूरेसी अच्छी रहेगी, economy is a core subject, आपके मार्क्स अच्छे बनेंगे और ये जो कट ऑफ है उसको भी क्लियर कर पाएंगे। तो इसका लाभ उठा सकते हैं। ये बंडल जो मैंने क्रिएट किया है इसके लिंक डिस्क्रिप्शन पे, इस MAHAPACK के लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर इनरोल कर सकते हैं और ये Mindset Builder Program के साथ साथ अपनी इकोनॉमी को भी मजबूत कर सकते हैं। ये कुछ समय के लिए ऑफर है, तो जल्दी जल्दी कीजिएगा, इस ऑफर को अप्लाई कर लीजिएगा। आइए मेन मुद्दे पर आते हैं। Schemes are solution to different problems. तो आइए समझते हैं कि प्रॉब्लम क्या है और सॉल्यूशन क्या होना चाहिए। पॉलिटी एंड गवर्नेंस में जब हम लोकल सेल्फ गवर्नमेंट पढ़ते हैं, जिसको 30 इयर्स हो भी रहे हैं by the way, and they are important from the polity perspective also, scheme perspective से भी इंपॉर्टेंट है। क्या इंपॉर्टेंट है मैं वो चीजें आपको बताने वाला हूं। तो 30 इयर्स हो रहे हैं 73rd and the 74th constitutional amendment act को, और इसकी वजह से लोकल सेल्फ गवर्नमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। पर लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में एक प्रॉब्लम है। देखिए मैं आपको हमेशा बोलूंगा प्रॉब्लम है तो क्या सोल्यूशन होगा। प्रॉब्लम है परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग की, वो परफॉर्म कैसे कर रहे हैं इसको कोई मॉनिटर नहीं करता है। इसीलिए एक स्कीम लाई गई है जिसका नाम है आईना dashboard for cities. So आईना डैशबोर्ड तैयार किया गया है, it is under the ministry of housing and urban affairs, you know ministry housing and urban affairs के अंदर है, and they are doing the performance monitoring of the urban local bodies. इसके कंपोनेंट क्या है, जैसे कि political, administrative structure, finance, planning, citizen centric governance हो रही कि नहीं हो रही है, आप बेसिक सर्विसेज को डिलीवर कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, ये सारे कंपोनेंट पर इनको चेक किया जाएगा कि ये कैसा परफॉर्म कर रहा है। तो आपको प्रॉब्लम समझ आई कि परफॉर्मेंस की मॉनिटरिंग एक प्रॉब्लम है, तो सोल्यूशन क्या है, आईना डैशबोर्ड फॉर सिटीज, जहां पर हम ये चेक करेंगे, और सिटीज है इसलिए ministry of housing and urban affair. I hope you got the point. इसको हम महुआ भी बोलते हैं, yes, ministry of housing and urban affairs. तो सिटीज से आप ये याद कर सकते हैं, ये कनेक्ट होता है तो इसको इतना याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पर याद रखिए आईना डैशबोर्ड किसके लिए है ये आपको समझ में आना चाहिए। तो अगर यूपीएससी सवाल पूछेगा आईना dashboard is seen in the news in context of what, तो ऐसा करके अगर सवाल फ्रेम है जहां पर अर्बन लोकल बॉडीज दिया है, परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग दिया उनकी, वहां पर टिक मार दीजिएगा, वो आंसर सही होगा। I hope you got the point. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए यहां पर हम आपके लिए लगा के लाए। दूसरा है एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर में क्या क्या प्रॉब्लम है? एग्रीकल्चर में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि फार्मर इनकम स्ट्रेस है। फार्मर की इनकम है जो बढ़ नहीं रही। भाई डबलिंग द फार्मर इनकम का गोल जरूर था, लेकिन आपको समझना पड़ेगा कि कितना स्ट्रगल है। फार्मिंग एक ऐसा सेक्टर है, एग्रीकल्चर एक ऐसा सेक्टर है जहां पे फार्मर बड़ा डिस्ट्रेस में है और सुसाइड रेट जो है वो फार्मर्स में बहुत ज्यादा। I hope you got the point कि ये क्यों इंपॉर्टेंट है और इसके लिए हमें क्या करना चाहिए। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। और अगर आप फार्मर्स के बारे में बात करें तो Economic Survey कहता है कि स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स बहुत ढेर सारे हैं। 86% of our farmers are small and marginal farmers, और इसकी वजह से इनके पास ये स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं, इनके पास लैंड लेस देन 2 हेक्टेयर है, तो उस पर इकोनॉमी ऑफ स्केल पर ही काम भी नहीं कर पा रहे हैं। ये टेक्नोलॉजी का नई टेक्नोलॉजी का यूज नहीं कर पा रहे हैं, नए संसाधनों का यूज नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से इनकी प्रोडक्टिविटी भी नहीं बढ़ पा रही, उसकी वजह से इनकी इनकम नहीं बढ़ पा रही है। साथ में Economic Survey ये भी बात करता था कि इनकम को डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा, तो लाइफ स्टॉक के ऊपर भी ध्यान देना पड़ेगा। लाइफ स्टॉक के ऊपर भी, अ, इन, यू नो, फार्मर अपने आप को शिफ्ट कर रहा है ताकि उसका जो इनकम है वो उन इनकम का सोर्स डाइवर्सिफाई हो सके और उसकी इनकम लगातार आती रहे। तो फार्मर अगर इनकम स्ट्रेस में है, इसलिए एक योजना है, एक, एक स्कीम है पीएम किसान। पीएम किसान में 6000 रुपए दे रहे हैं हम पूरे साल में, और ये किसके अंदर है, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंदर है। तो फार्मर के पास इनकम नहीं है, इसलिए पीएम किसान, इसलिए याद रखेंगे। देखिए मैं आपको इसलिए लॉजिकली बता रहा हूं, प्रॉब्लम इनकम है तो पीएम किसान में पैसा दे रही है गवर्नमेंट, यस। दूसरी प्रॉब्लम है मानसून डिपेंडेंट एग्रीकल्चर है, and there is over exploitation of the ground water. और इसी ग्राउंड वाटर से एक रिपोर्ट पूछा था, UN world water development report, याद है आपको? और वो भी रिपोर्ट मैंने रिपोर्ट्स और इंडेक्स जो मैं इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स लेकर आया था, वो वीडियो लेकर आया था, उसमें मैंने कवर करवाया था। जब मैं इस बार आपको इस साल के लिए रिपोर्ट्स बताऊंगा, इसकी you know indices बताऊंगा, तब मैं वहां पर आपको बहुत चीज़ें एक्सप्लेन भी करूंगा कि इस बार कौन सी रिपोर्ट इंपॉर्टेंट है। तो जैसे स्कीम की वीडियो बना रहा हूं, कोशिश ये करूंगा, कोशिश, कोशिश करूंगा कि रिपोर्ट्स और इंडाइसेस की वीडियो भी बनाऊं। अगर आप चाहते तो मुझे कमेंट बताइए कि आप वीडियो वो चाहते हैं आप कि वो वीडियो भी मैं आपके लिए बनाऊं। तो एग्रीकल्चर मानसून डिपेंडेंट है, और जब कोई चीज़ मानसून पर डिपेंडेंट है यानी फार्मर के कंट्रोल में नहीं है, और साथ में क्योंकि इरिगेशन बहुत करते हैं, इरिगेटेड के ऊपर भी सवाल पूछा था upsc PRE 2023 में, इंडिया और चाइना का रेफरेंस लेकर सवाल पूछा था अगर आपको याद हो, तो वहां पर यूपीएससी का फोकस रहता है और ग्राउंड वाटर के ऊपर तो बहुत फोकस रहता है। UN world, world development report के बारे में भी सवाल पूछा था और में भी पूछा था, सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी के बारे में भी सवाल पूछा था। I hope वो सवाल आपको याद है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अगर आपको याद रहेंगे तो बहुत चीजें लिंक कर पाएंगे। मैं बहुत चीजें लिंक करता हूं, इसलिए मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, इंपॉर्टेंट SCHEMES, बहुत चीजें बता पाता हूं ये प्रिडिक्ट the Unpredictable series में, जहां पर मैं बहुत RATIONAL तरीके से चीजों को बताने की कोशिश करता हूं। तो अगर मानसून डिपेंडेंट एग्रीकल्चर है, इसलिए प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, जहां पर हर खेत को पानी पहुंचाएंगे, पर ड्रॉप मोर क्रॉप यानी वाटर यूज एफिशिएंसी को बढ़ाएंगे एंड वाटर शेड डेवलपमेंट भी करेंगे। तो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, इस रेफरेंस में आप जाकर पढ़िएगा, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंदर ये स्कीम है। इसका ऑब्जेक्टिव है कि हर खेत को पानी पहुंचाएं, पर ड्रॉप मोर क्रॉप, क्योंकि मानसून डिपेंडेंट एग्रीकल्चर है। पर ड्रॉप मोर ड्रॉप, पर पर ड्रॉप मोर क्रॉप क्यों? प्रोडक्टिविटी एक एक ड्रॉप पे बढ़े, यानी वाटर की यूज एफिशिएंसी बढ़े। अगर वाटर की यूज एफिशिएंसी बढ़ेगी तो हम ओवर एक्सप्लॉयटेशन नहीं करेंगे ग्राउंड वाटर का। I hope you are connecting the link और आप चीजों को बेहतर रूप से समझ रहे हैं। Third is erratic climate and no insurance. अब ऐसा क्लाइमेट है, कभी कुछ हो जा रहा है, कभी कुछ हो जा रहा है, तो किसान की फसल खराब हो जा रही है। उसकी जब फसल खराब होती है तो उसके पास कोई इंश्योरेंस नहीं है जिसकी वजह से उसे पैसा मिल सके। ये इंश्योरेंस प्रॉब्लम होने के कारण एक स्कीम है जिसका नाम है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। यहाँ पर गवर्नमेंट ये इंश्योर करती है कि you know किसान को उसका जो फसल है वो इंश्योर्ड अमाउंट उसको मिल सके। तो उसका रेशियो क्या है, कितना रुपए you know farmer को देना पड़ता है हर एक क्रॉप के लिए, खरीफ के लिए, you know रबी के लिए, जायद के लिए, हर एक क्रॉप का अलग अलग इंश्योर्ड अमाउंट है और गवर्नमेंट कितना पे कर रही है, वो थोड़ी सी टेक्निकलिटीज आप पढ़ लीजिएगा। तो मैं इंपॉर्टेंट स्कीम बता रहा हूँ, इसमें मेन ऑब्जेक्टिव क्या है इसका, साथ में मिनिस्ट्री कौन सी है और थोड़ी सी टेक्निकलिटीज अगर आपको पढ़ना है तो वो आप पढ़ सकते हैं। तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, ministry of agriculture. Next problem is in the agriculture sector, farmers working capital. Farmer के पास उतना पैसा नहीं है तो फार्मर को लोन चाहिए बैंक से। अब बैंक से लोन चाहिए तो कोई स्कीम होनी चाहिए तो बैंक लोन दे दे या गवर्नमेंट हेल्प कर दे लोन लाने में। इसीलिए किसान क्रेडिट कार्ड की योजना लाई गई। Ministry of agriculture and farmer welfare के अंदर है किसान क्रेडिट कार्ड। इस किसान क्रेडिट कार्ड के बारे में पढ़ लीजिएगा कि बेनिफिशियरीज कौन से हैं और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है और ये कैसे करते हैं। Yes, next is land issues. Next main problem है लैंड इशू है। स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर 86% है, यानी लैंड का मार्जिनलाइजेशन है, लैंड बहुत ज्यादा फ्रेगमेंटेड है, इसलिए यहाँ पे स्कीम लाई, लाई गई है लैंड इशू को, यानी स्वामित्व स्कीम। स्वामित्व स्कीम में हम क्या करेंगे, लैंड सर्वे करेंगे यूजिंग ड्रोन्स। देखिए लैंड सर्वे करेंगे तो एक चीज और अच्छी हो जाएगी कि हमारे पास रिकॉर्ड रहेंगे और हम ड्रोन्स का, टेक्नोलॉजी का यूज करके, हम टेक्नोलॉजी को एग्रीकल्चर में अप्लाई कर रहे हैं, इसका मतलब है कि हम ड्रोन्स का यूज करके लैंड का सर्वे करके हम लैंड के रिकॉर्ड्स भी बना सकते हैं। तो स्वामित्व provides a record of rights to facilitate availing of loans on the security of such lands. तो लैंड को गिरवी रखकर हम उसके ऊपर लोन भी ले सकते हैं। तो स्वामित्व स्कीम है, वेरी इंपॉर्टेंट स्कीम है, जहां पर लैंड इशू को भी, जो लैंड का इशू है उसके हिसाब से हम उसके रिकॉर्ड्स को बनाकर और लोन लेने में भी मदद करेंगे। ये मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज के अंतर्गत है। Next scheme is एनर्जी की एक बड़ी प्रॉब्लम है, अब फार्मर को अपना ट्यूबवेल चलाना है या you know irrigation करना है, उसके लिए इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत है। इसीलिए पीएम कुसुम, जहां पर हम सोलर एनर्जी को एक्सप्लॉइट करेंगे, उसकी वजह से फार्मर को एनर्जी दे पाएंगे, फार्मर के ट्यूबवेल चला पाएंगे। इसके ऊपर यूपीएससी ने सवाल भी पूछ रखा है। तो पीएम कुसुम एक बड़ा इंपॉर्टेंट एरिया है, एक बड़ा इंपॉर्टेंट स्कीम है जहां से सवाल बन सकता है, और ये ministry of new and renewable energy के अंदर ये स्कीम है, याद रखिएगा। तो फार्मर के पास एग्रीकल्चर में जो जो प्रॉब्लम हो सकती है, फार्मर की इनकम स्ट्रेस है, इसलिए पीएम किसान। मानसून डिपेंडेंट एग्रीकल्चर है, इसलिए प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। इरेटिक क्लाइमेट है, नो इंश्योरेंस है, इसलिए फसल बीमा योजना। फार्मर्स की वर्किंग कैपिटल लोन प्रॉब्लम है, इसलिए किसान क्रेडिट कार्ड। लैंड का इशू है तो स्वामित्व स्कीम हो गई, और एनर्जी का इशू है तो पीएम कुसुम। देखो कितनी जल्दी याद हो गया। अगर आप RATIONAL वे में तैयार करेंगे तो बहुत जल्दी याद हो जाता है, और अगर आप ये लिखते चलेंगे तो आपका एक जगह पर सब कुछ कंसोलिडेट हो जाएगा, और ये स्कीम अगर आप पढ़ लेंगे एक बार जाकर तो आपका सब कुछ तैयार हो जाएगा। I hope यहाँ तक ठीक है। तो मैंने आप अर्बन लोकल बॉडीज में आपको आईना बताया डैशबोर्ड, और एग्रीकल्चर में मैंने आपको कुछ स्कीम बताई जो बहुत ही सिंपल है और आराम से तैयार हम कर सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं मैन्युफैक्चरिंग पर। तो एग्रीकल्चर सेक्टर हमने देख लिया, now comes to the manufacturing sector. Manufacturing में क्या क्या प्रॉब्लम है? पहली प्रॉब्लम है हमें प्रोडक्शन को बढ़ाना है। प्रोडक्शन को बढ़ाना इसलिए दो SCHEMES है, production linked incentive scheme. Production linked incentive मतलब जब जब भी कोई प्रोडक्शन बढ़ाएगा तो जितना ज्यादा प्रोडक्शन करेगा तो गवर्नमेंट उसको इंसेंटिव देगी और ज्यादा प्रोडक्शन करने के लिए। और ये स्कीम चौदह सेक्टर में लाई गई है। Production linked incentive scheme important है प्रोडक्शन को बूस्ट करने के लिए। जब प्रोडक्शन बूस्ट होगा तभी हम क्या करेंगे, डोमेस्टिक सप्लाई चेन के थ्रू हम ग्लोबल सप्लाई चेन का पार्ट बनेंगे और हम विश्व को एक्सपोर्ट कर पाएंगे, तभी ग्लोबल लीडर भी बन पाएंगे। और जैसे प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है, ऐसे चिप डिजाइन में डीएलआई स्कीम है, डिजाइन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है। और ये किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत है? Ministry of electronics and information technology, MeitY के अंतर्गत ये स्कीम है, डीएलआई स्कीम। तो प्रोडक्शन को इंक्रीज करना है, पीएलआई स्कीम है एंड डीएलआई स्कीम है। Yes, next is textile sector. तो टेक्सटाइल में मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल ने एक योजना लॉन्च की that is called PM Mitra scheme. PM Mitra important है, साथ में national technical textile mission important है। तो ये पीएम मित्रा में हम क्या कर रहे हैं कि हम इंटीग्रेटेड कुछ कर रहे हैं, क्या हम अपने कॉस्ट को कट कर रहे हैं, प्रोडक्शन कॉस्ट को कट कर रहे हैं, क्या हम सामान कॉम्पिटेटिव बना रहे हैं और उसकी वजह से एक्सपोर्ट करने में मदद कर रहे हैं क्या। थोड़ा सा पीएम मित्रा के बारे में पढ़िएगा, आपको बहुत चीजें पता चलेंगी। Then national technical textile mission, तो ये टेक्निकल टेक्सटाइल क्या है, कौन इसमें एज ले रहा है, क्या बांग्लादेश टेक्निकल टेक्सटाइल में इंडिया को कंपटीशन देके इंडिया से बहुत आगे निकल रहा है, क्या करना पड़ेगा, ग्लोबल डिमांड किसकी है, क्या global demand normal you know textile की है, टेक्निकल टेक्सटाइल की है, और इंडिया कितना एक्सपोर्ट करता है और बाहर वाले कितना एक्सपोर्ट, you know बाकी जो हमारे कॉम्पिटिटर्स है वो कितना एक्सपोर्ट करते हैं, कितनी डिमांड है, उसके हिसाब से ये टेक्निकल टेक्सटाइल स्कीम जरूर पड़ेगा, ये मिशन जरूर पड़ेगा, ये इंपॉर्टेंट है। साथ में कस्तूरी कॉटन भारत, इसके बारे में पढ़िएगा, यानी ये मिशन मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल से ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट है, इन तीन चीजों के बारे में जरूर पढ़िएगा।
Next is in industry is MSME, micro small and medium enterprises. ये बैकबोन है इकोनॉमी की, बहुत ढेर सारा एक्सपोर्ट एमएसएमई करते हैं, तो एमएसएमई को हमें हमेशा सस्टेन करना है, एमएसएमई को हमेशा सपोर्ट करना है। एमएसएमई के पास सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वर्किंग कैपिटल की, उनके पास पैसा नहीं रहता। जैसे फार्मर के पास पैसा नहीं था, किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम थी, ऐसे ही एमएसएमई के पास वर्किंग कैपिटल नहीं है, तो उनके पास क्रेडिट की अवेलेबिलिटी करवानी पड़ेगी और उसके लिए स्कीम है RAMP scheme, raising and accelerating the MSME performance. तो इस परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए क्रेडिट होगा, इनको मार्केट प्रोवाइड करेंगे, बेटर गवर्न करेंगे, तो ये चीजें करेंगे हम through RAMP. RAMP is raising and accelerating MSME performance, जहां पर एमएसएमई को क्रेडिट की अवेलेबिलिटी करवाएंगे, उनको मार्केट देंगे ताकि वो अपना सामान बेच पाएं और बेटर गवर्नेंस करेंगे ताकि ease of doing business promote हो सके। साथ में इनके इनके लिए एक और स्कीम है जिसका नाम है प्रधानमंत्री ईजीपी, प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम, जहां पर क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी स्कीम देंगे, क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी स्कीम देंगे और प्रमोट करेंगे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को प्रमोट करेंगे। देखिए सेल्फ एम्प्लॉयमेंट से दो चीजें होती हैं, आदमी खुद तो सेल्फ एम्प्लॉयड होता है, पर वो जब कोई चीज क्रिएट करता है, कोई बिजनेस क्रिएट करता है, तो दूसरों को भी एम्प्लॉय करता है। तो self employment create the wage employment. I hope you got the point. Yes, next next is re to regenerate the traditional industries. तो एमएसएमई में वर्किंग कैपिटल की प्रॉब्लम है। दूसरा, हमारी जो ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज है वो नीचे जा रही है, उनको भी रीजनरेट करना है और उसके लिए स्कीम है Sphurti, scheme for a fund for regeneration of the traditional industries, जहां पर हम क्या करेंगे, हम अपनी इंडस्ट्रीज की, ऐसी ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज की कॉम्पिटिटिवनेस को बढ़ाएंगे, उनकी इनकम को भी बढ़ाएंगे ताकि उनको सपोर्ट कर सके और उनको भी बढ़ावा दे सके। तो ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज के लिए उनको रीजनरेट करने के लिए कौन सी स्कीम है, स्फूर्ति स्कीम है, इसके बारे में याद रखिएगा। Next problem is wastage problem. तो एमएसएमई में तीसरी प्रॉब्लम है वेस्टेज की प्रॉब्लम है और यहां पर एक स्कीम है जिसका नाम है जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट और एक सर्टिफिकेशन स्कीम है, इसके बारे में जरूर पढ़ेगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट is किस तरह से पूरी एमएसएमई को होलिस्टिक सपोर्ट दे कर पाए, तो पूरा होलिस्टिक सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए एक स्कीम है जिसका नाम है पीएम विश्वकर्मा स्कीम। ये मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के अंतर्गत आता है और ये क्या करेगा, to provide end to end holistic support to traditional artisans and the crafts people in scaling up their conventional products and services. तो PM Vishwakarma scheme very important scheme, जहां पर एमएसएमई को होलिस्टिक सपोर्ट करेंगे, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के अंदर है और ये उसका ऑब्जेक्टिव है। तो याद रखिए जो चीजें मेन है मैं वो लिखकर भी आया हूं, साथ में आपसे रिक्वेस्ट भी करूंगा थोड़ा सा आप भी पढ़ लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट SCHEMES हैं इसलिए मैं आपको बोल भी रहा हूं। तो ये रहा एमएसएमई के बारे में। तो अगर आपने समझा तो मैन्युफैक्चरिंग में हमने देखा कि कैसे प्रोडक्शन इंक्रीज करें, तो PLI scheme, DLI scheme. Ministry of textile में पीएम मित्रा इंपॉर्टेंट है, technical textile mission, Kasturi cotton Bharat, ये इंपॉर्टेंट है। साथ में एमएसएमई में कैसे वर्किंग कैपिटल दिलाई जाए, इसलिए रैंप स्कीम हो गया, प्रधानमंत्री इंप्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम हो गया, रीजनरेट करे कैसे ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज को, तो उसके लिए स्फूर्ति स्कीम हो गया, वेस्टेज प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करे तो जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट वाली स्कीम हो गया, सर्टिफिकेशन स्कीम है, होलिस्टिक सपोर्ट के लिए पीएम विश्वकर्मा स्कीम है। तो देखिए कितनी जल्दी याद होता है, वैसे लगता है एक बार लिख लेंगे दोबारा करेंगे तुरंत याद हो जाएगा, ट्रस्ट मी। अगर आप मुझे ट्रस्ट करते हैं, आ, मुझ पे मुझ पर आपका फेथ है, एक बार ट्रस्ट कीजिए, जो मैं कह रहा हूँ कीजिए। आपकी स्कीम की प्रॉब्लम जो आप बहुत भटकते रहते हैं कि अरे कितना पढ़ना है कितना पढ़ना है, बहुत हद तक रिजॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट इज मैन्युफैक्चरिंग में मार्केट चाहिए, और मार्केट चाहिए तो गवर्नमेंट मार्केट प्रोवाइड कर रही है, गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस, जहां पर गवर्नमेंट ये कह रही है कि 25% प्रोक्योरमेंट हम एमएसएमई से करेंगे ताकि एमएसएमई को मार्केट दे पाएं, एमएसएमई को भी तो उनके प्रोडक्ट के लिए मार्केट चाहिए, तो गवर्नमेंट कह रही है कि 25% प्रोक्योरमेंट हम एमएसएमई से करेंगे, और ये किसके अंतर्गत है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंतर्गत है। तो जेम पोर्टल याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है government e market place. Next is export का प्रमोशन। हमें मैन्युफैक्चर कर लिया, प्रोडक्शन कर लिया, पीएलआई से डीएलआई से हमने एक्सेस प्रोडक्शन कर लिया, लेकिन उसको एक्सपोर्ट भी करना पड़ेगा। तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट ऐसे करके स्कीम है जहां पर एक डिस्ट्रिक्ट से एक प्रोडक्ट को you know famous करेंगे, सेलेक्ट करेंगे और उसको एक्सपोर्ट करने की कोशिश करेंगे। ये ministry of commerce plus ministry of food processing industries के अंदर ये काम हो रहा है। तो one district one product is a very important thing to promote our export. साथ में इंफ्रास्ट्रक्चर की बड़ी प्रॉब्लम है, जब तक इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं अच्छा होगा तब तक डोमेस्टिक सप्लाई चेन बेहतर नहीं हो पाएगी, तब तक हम लॉजिस्टिक कॉस्ट को कट नहीं कर पाएंगे। इसलिए इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करना हमारे लिए बड़े इंपॉर्टेंट है। इंफ्रास्ट्रक्चर के कोऑर्डिनेशन के लिए पीएम गतिशक्ति बड़ी इंपॉर्टेंट है, जहां पर 16 मिनिस्ट्रीज के सेक्रेटरी आकर कोऑर्डिनेशन करके इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे। ऐसा नहीं होगा पहले रोड बन गई, फिर रोड के अंदर पाइपलाइन जो डलनी थी, रोड बनने के बाद लोग आ रहे हैं और फिर टेलीफोन की पाइपलाइन डाल रहे हैं, कभी गैस पाइपलाइन डाल रहे हैं। तो जब मिनिस्ट्रीज कॉपरेशन कोऑर्डिनेशन में काम करेंगे तो जो रोड बनने के पहले रिक्वायरमेंट है वो सब कुछ हो जाएगा, उसके बाद रोड बनेगी, इसकी वजह से हमारा कॉस्ट कट हो जाएगा, टाइम बच जाएगा और एफर्ट्स भी बच जाएंगे, जिसकी वजह से देश का भी भला होगा। तो कोऑर्डिनेशन के लिए पीएम गतिशक्ति, नॉर्थ ईस्ट के लिए पीएम डिवाइन स्कीम जरूर पड़ेगा। पीएम डिवाइन के बारे में नॉर्थ ईस्ट को, नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स को कैसे डेवलप करने की बात करें। और इंफ्रास्ट्रक्चर में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है फाइनेंसिंग की, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म के प्रोजेक्ट होते हैं तो इसको फाइनेंस पैसा देने में, और ये you know huge amount चाहते हैं जहां पर उनको बड़ा अमाउंट चाहिए पैसे में, इसलिए फाइनेंसिंग की प्रॉब्लम हमेशा रहती है। इसलिए नेशनल मोनिटाइजेशन पाइपलाइन के थ्रू पैसा लाएंगे तो हम क्या करेंगे, हम ब्राउनफील्ड असेट से पैसा जनरेट करके लाएंगे और ग्रीनफील्ड असेट्स में पैसा डालेंगे। तो ये ब्राउनफील्ड क्या होता है, ग्रीनफील्ड क्या होता है, मुझे कमेंट बॉक्स में बताएगा। साथ में डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, जहां पर हम डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के थ्रू फाइनेंसिंग करवा रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर की। National bank for financing infrastructure and development NAFED करके एक ऑर्गेनाइजेशन भी है। क्या ये ए I F I है, मुझे बताइएगा। क्या नेफेड जो है ए I F I है? बैंक में एनपीए की प्रॉब्लम है, उस एनपीए की प्रॉब्लम को कम कर रहे हैं तो बैंक की कैपेबिलिटी बढ़ जाएगी। अगर बैंक का कैपिटल एडुकेशन रेशियो बढ़ेगा तो बैंक की कैपेबिलिटी बढ़ेगी, तो बैंक भी फिर फाइनेंस कर सकता है इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर को। साथ में हम एनबीएफसी को भी प्रमोट कर रहे हैं ताकि वो प्रमोट होंगे तो उनके पास पैसा होगा तो वो भी इंफ्रास्ट्रक्चर को फाइनेंस कर पाएंगे। तो एक तरह से हम इंफ्रास्ट्रक्चर में फाइनेंसिंग की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं through these things. I hope you got the point. तो बैंक में एनपीए की प्रॉब्लम करना कम करना is not a scheme, but मैं आपको बता रहा हूं कि इसके तरीके से भी हम फाइनेंसिंग बेहतर कर सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर की। तो थोड़ा सा कॉम्प्रिहेंसिव आउटलुक देने की कोशिश की। तो मैन्युफैक्चरिंग में हमने मार्केट एक्सपोर्ट कैसे प्रमोट करें और इंफ्रास्ट्रक्चर को कैसे बेहतर करें, ये SCHEMES के बारे में भी देख लिया। साथ में पावर, एनर्जी चाहिए हर काम के लिए। अगर एग्रीकल्चर में एनर्जी चाहिए तो हम तो हमने पीएम कुसुम के बारे में बात की थी, सोलर एनर्जी के बारे में बात की थी, और यहाँ पर भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को चलाने के लिए, इंडस्ट्रियल यूनिट्स को चलाने के लिए भी एनर्जी चाहिए। तो यहाँ पर भी एनर्जी चाहिए, तो एनर्जी के लिए कुछ होना चाहिए। क्लीन एनर्जी एक इंपॉर्टेंट गोल है। इकोनॉमी बढ़ाते समय ये नहीं भूल जाना है कि एनवायरमेंट बैलेंस में नहीं चल रहा है, एनवायरमेंट सस्टेनेबल बनाना है, तो सस्टेनेबल के लिए हमें क्लीन एनर्जी पर ट्रांजिशन करना है। इसलिए उत्प्रेरक, उत्प्रेरक under the Ministry of Power set up the Bureau of Energy Efficiency, BE, set up by the Bureau of the Energy Efficiency, Center of Excellence to accelerate the industry's adoption of the clean technologies and thus scale up their India's contribution to the global energy transition. हम चाहते हैं, हम एक्सेलरेट करना चाहते हैं कि इंडस्ट्रीज जो हैं वो अडॉप्ट करें क्लीनर टेक्नोलॉजीज, और उसकी वजह से देश, हमारा देश, हम इंटरनेशनल लेवल पे खड़े होकर बोल सकते हैं कि हम एनर्जी ट्रांजिशन में बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट कर रहे हैं। यस, उत्प्रेरक, ये याद रखिएगा, क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन के लिए उत्प्रेरक। दूसरा है माहिर स्कीम, बड़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है Mahir, mission on advance and high impact research to leverage the emerging technologies and the power sector in the power. तो इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज को पावर सेक्टर में लेवरेज करने के लिए Mahir, mission on advance and high impact research. साथ में पावर की अवेलेबिलिटी का इशू है, पावर की अवेलेबिलिटी को बढ़ाना है, इसके लिए हमारे पास पुष्प पोर्टल है। इस पोर्टल के बारे में पढ़िएगा, ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंदर है, ये इंपॉर्टेंट पोर्टल है। साथ में hydrogen for heritage scheme, very important scheme, national green hydrogen mission, मैंने पिछली बार बताया था कि बड़ा इंपॉर्टेंट है। दो सवाल पूछे गए थे नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन से। अगर आप मुझे ट्रस्ट करेंगे, मेरी बातें समझेंगे और जो प्रिडिक्ट the Unpredictable series में मैंने कराया है तो आपको बहुत फायदा होगा, मिनिमम एफर्ट्स में मैक्सिमम आउटपुट मिलेगा। क्योंकि ये जो छोटी छोटी वीडियोस आप देख रहे हैं, छोटी मीन्स कभी 25 मिनट कभी 30 मिनट हो जाता है, क्योंकि आपको बहुत चीजें बतानी भी रहती है। ये जो वीडियोस आप देख रहे हैं इसके पीछे बहुत मेहनत लगी है, बहुत थॉट प्रोसेस लगा है। ये मलाई जो आप देख रहे हैं इसके पीछे मेहनत बहुत है। Hydrogen for Heritage Scheme, Indian Railway has envisaged to run 35 hydrogen trains. That's why it is important and ये Ministry of Railway के अंतर्गत। तो हाइड्रोजन फॉर हेरिटेज SCHEMES को याद रखिएगा, ये पावर सेक्टर में क्लीन एनर्जी की ट्रांजिशन के लिए बड़ा मदद करेगा। तो ये सब कुछ रहा पावर से, पावर में क्या SCHEMES इंपॉर्टेंट है। तो हमने एग्रीकल्चर सेक्टर को देख लिया, हमने मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की चीजों को देख लिया कि इशू क्या है और SCHEMES कैसे उस प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे हैं। आइए बढ़ते हैं सर्विस सेक्टर की तरफ। सर्विस सेक्टर में सबसे बड़ा सेक्टर है एजुकेशन। एजुकेशन और सबसे प्रॉब्लम क्या है, poor quality education, poor quality schools, और इसीलिए स्कीम का नाम है PM Shri. Ministry of education के अंदर है, तो upgrade and develop schools, schools को डेवलप करेंगे, अपग्रेड करेंगे। It is under the ministry of education, जाहिर सी बात एजुकेशन की बात हो रही है। साथ में Manodarpan portal under the ministry of education, जहां पर हम साइकोलॉजिकल सपोर्ट के बारे में बात करेंगे, स्टूडेंट्स को, टीचर्स को, फैमिलीज को, सबको साइकोलॉजिकल you know support देंगे। इसलिए लिखा है मनोदर्पण, मन में दर्पण लगाना, दर्पण मतलब मिरर, मनोदर्पण देखना किसको, साइकोलॉजिकल सपोर्ट है। साइकोलॉजिकल सपोर्ट के लिए आपके, आपके मन के अंदर झांकना ही पड़ेगा। तो एजुकेशन में याद रखिएगा पुअर क्वालिटी स्कूल से पीएम श्री स्कीम हो गई and Manodarpan portal important portal है। यस, दूसरा है हेल्थ। हेल्थ और you know दिक्कत वाली बात है, इसलिए आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन, जहां पर हम क्या करेंगे, किसके अंदर है, ministry of health and family welfare, जहां पर national health authority N H A, national health authority under the ministry of health and welfare, ये देखेगा आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन, जहां पर हम डिजिटलाइजेशन की तरफ जाएंगे, जहां पर हम ये कोशिश करेंगे फीजिबिलिटी हो जाए, बार बार टेस्ट कराने की जरूरत ना पड़े, एक जगह पर इंफॉर्मेशन मिल जाए, तो वो चीजें हम करना चाहते हैं आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन से। एक बार जरूर पढ़िएगा इसके बारे में। साथ में क्वालिटी मेडिसिन मिल जाए अफोर्डेबल प्राइस पे, ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसलिए प्रधानमंत्री जन औषधि योजना under the ministry of the chemical and fertilisers. तो ये स्कीम है, ये मिनिस्ट्री है, और ये क्या करेगी, ये क्वालिटी मेडिसिन देगी एट द अफोर्डेबल प्राइसेस। और भी इनके बारे में पढ़ लीजिएगा, मैं मना नहीं कर रहा हूं, पर जो चीजें इंपॉर्टेंट है मैं आपको कोशिश कर रहा हूं उतनी चीजें आपको बताता चलूं। यहां पर तीसरी प्रॉब्लम है विमेन की हेल्थ के बारे में, और अनीमिया बड़ा प्रॉब्लम है, इसलिए अनीमिया मुक्त भारत से सवाल पूछा था, वो स्ट्रेटजी है, इसलिए मैं यहां पर लेकर नहीं आया, वो स्कीम नहीं है, अनीमिया मुक्त भारत स्ट्रेटजी है। तो women health and environmental concern है, इसलिए यहां पर है पीएम उज्ज्वला योजना, जहां पर एलपीजी गैस को देने के बारे में बात करेंगे, ministry of petroleum and natural gas के अंतर्गत है। महिलाओं से कहेंगे कि आप जो you know लकड़ियों को जलाती हैं या जो कंडे होते हैं, जो गांव में गोबर को ऐसे करके जो उपले यूज करते हैं, उससे जो you know एक तो एनवायरनमेंट का कबाड़ा होता है, दूसरा विमेन के नाक में वो you know जहर जाता है, जिसकी वजह से उनकी फेफड़ों में प्रॉब्लम होती है, उनको हेल्थ की प्रॉब्लम होती है। तो विमेन की हेल्थ को बेहतर करने के लिए और एनवायरमेंटल के कंसर्न्स को दूर करने के लिए पीएम उज्ज्वला योजना, ये दोनों चीज़ों को यहाँ पर कर रहा था। ये बड़ी अच्छी स्कीम है, इसके बारे में जरूर पढ़िएगा। पहले कितने करोड़ विमेन के लिए था, अब कितने करोड़ विमेन के लिए, तो थोड़ा सा जाके जरूर पढ़ लीजिएगा। एंड हेल्थ में एक प्रॉब्लम है डिजास्टर की, तो यहाँ पर डिजास्टर हॉस्पिटल प्रोवाइड किए जा रहे हैं। प्रोजेक्ट भीष्म कहते हैं इसे, भारत हेल्थ इनिशिएटिव फॉर सहयोग हित एंड मैत्री, जहां पर ministry of health and family welfare के अंदर है। India has built a world's first disaster hospital called Arogya Maitri Club, which can be airlifted and assembled in 72 cubes, and these medical cubes have been indigenously developed under the project. तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है प्रोजेक्ट 20, जहां पर हम डिजास्टर हॉस्पिटल के बारे में बात करें, वर्ल्ड्स फर्स्ट डिजास्टर हॉस्पिटल बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, आरोग्य मैत्री क्लब एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। तो हेल्थ से हमने यहाँ पर भारत आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन देखा, क्वालिटी मेडिसिन चाहिए तो पीएम जन औषधि योजना, विमेन की हेल्थ देखा, एनवायरमेंटल कंसर्न देखा तो पीएम उज्ज्वला योजना, डिजास्टर हॉस्पिटल देखा तो प्रोजेक्ट भीष्म, जहां पर हमने देखा कि आरोग्य मैत्री क्लब बनाएंगे। यस, सर्विसेज में तीरा, तीसरा है वाटर। वाटर सबको चाहिए। मिशन सुजलम, सुजलम जलम, यस, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर है waste water management at the village level, village level. तो वेस्ट वाटर को मैनेज करेंगे विलेज लेवल पर, जिसके लिए है मिशन सुजलम। एंड साथ में जल जीवन मिशन है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर। ये दोनों ही SCHEMES बड़ी इंपॉर्टेंट है वाटर के पर्सपेक्टिव से। तो हमने एग्रीकल्चर सेक्टर देख लिया, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर देख लिया, और सर्विस सेक्टर में क्या क्या प्रॉब्लम है वो भी देख ली। आइए कुछ सोशल प्रॉब्लम्स देख लेते हैं। तो बड़ी एक प्रॉब्लम है दैट इज मैनुअल स्केवेंजिंग की और उससे रिलेटेड डेथ्स की।
तो और बहुत से लोग जो हैं यहाँ पर जो काम कर रहे हैं वो शेड्यूल कास्ट से, तो आपको समझना पड़ेगा ये प्रॉब्लम को हमें हटाना पड़ेगा। इसके ऊपर मेंस में भी सवाल बन सकते हैं। तो मैनुअल स्केवेंजिंग एंड डेथ्स, इसको, इसके लिए you know क्या किया गया है, Namaste. Namaste means national action for mechanised sanitation ecosystem, जहां पर ministry of social justice and empowerment and ministry of housing and urban दोनों मिलकर काम करेंगे ताकि इस प्रॉब्लम को, मैनुअल स्केवेंजिंग की प्रॉब्लम को टैकल कर सकें through the Namaste scheme. Namaste scheme is national action for mechanised, mechanised sanitation ecosystem, जो कि मदद करेगा कि हाँ स्केवेंजिंग हो पाएगी लेकिन सही तरीके से हो पाएगी। तो नमस्ते स्कीम के बारे में जरूर पढ़िएगा, जहां पर हम अपलिफ्ट करेंगे कि मैनुअल स्केवेंजिंग ना हो, उससे रिलेटेड डेथ ना हो, उन चीजों को प्रिवेंट कर पाएंगे। दूसरा एक सोशल प्रॉब्लम है क्राइम। क्राइम बहुत हो रहा है। National automated fingerprint identification system NAFIS बनाया गया है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत है। It is an India's searchable database of crime and criminal related fingerprints managed by the National Crime Record Bureau. तो ये सारा रिकॉर्ड रखेंगे आपके फिंगरप्रिंट सब कुछ आइडेंटिफाई करने के लिए, तो क्राइम को जल्दी से खत्म किया जा सकेगा। तो क्राइम प्रॉब्लम है, उसका सोल्यूशन है कि national automated fingerprint identification system, जहां से कोशिश करेंगे कि हम क्रिमिनल्स को जल्दी से जल्द पकड़ सकें। यस, तो these are about the social problem, जहां पर हम मैनुअल स्केवेंजिंग के बारे में बात की और क्राइम के बारे में बात करते हैं। आइए बात करते हैं वनरेबल सेक्शन के बारे में। वनरेबल सेक्शन में सबसे ज्यादा वनरेबल है विमेन, चाइल्ड, ट्रांसजेंडर, उसके बारे में बात करेंगे S C, S T, OBC के बारे में। उसके बाद de notify, notified, nomadic, semi nomadic communities के बारे में भी बात कर लेंगे। ओल्ड एज हो गया, स्ट्रीट वेंडर्स हो गया, the they comes under the vulnerable section. तो ये वनरेबल सेक्शन में प्रॉब्लम क्या है, उसका सोल्यूशन क्या है। आइए विमेन में देखते हैं, विमेन, चिल्ड्रन एंड ट्रांसजेंडर में। तो vulnerable children, missing orphans, abandoned, इनके बारे में क्या है, मिसिंग है, you know orphan है या अबेंडेंट है। तो अगर चिल्ड्रन ऐसे हैं तो उसके लिए कौन सी स्कीम है, मिशन वात्सल्य। मिशन वात्सल्य है ministry of women and child development के अंदर, और साथ में एक स्कीम है पीबीपीबी स्कीम, पोषण भी और पढ़ाई भी स्कीम, ये ministry of women and child development के अंतर्गत है। जाहिर सी बात है चाइल्ड वनरेबल है, या तो उन चाइल्ड्स को ये मिसिंग चाइल्ड्स है या ऑर्फन है या अबंडेंट है, उनके लिए मिशन वात्सल्य भी है और पोषण भी और पढ़ाई भी, ये SCHEMES हैं वनरेबल चिल्ड्रंस के लिए। ठीक है, यस। दूसरी स्कीम है women safety security and empowerment के लिए। तो बड़ा प्रॉब्लम है विमेन की सेफ्टी का, सिक्योरिटी का, उनको एम्पावर करने का, इसलिए एक स्कीम है जिसका नाम है मिशन शक्ति, जहां पर हम क्या करेंगे, विमेन रिलेटेड काम करेंगे, विमेन को एम्पावर करने का काम करेंगे। ये किसके अंतर्गत है, ministry of women and child development के अंतर्गत है। तीसरी प्रॉब्लम है प्रॉब्लम ऑफ बेगिंग, और इसके लिए स्कीम है जिसका नाम है smile, support for marginalised individual for livelihood and enterprise enterprise. और ये स्कीम किसके अंदर है, again ministry of social justice and empowerment के अंदर है, क्योंकि यहां पर हम सोशल जस्टिस देंगे। बेगिंग की प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, इन लोगों को सपोर्ट करना पड़ेगा, सपोर्ट स्माइल करवाना पड़ेगा, support for marginalised individual for livelihood and enterprise. I hope you got the point. साथ में यहां पर प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान, जननी सुरक्षा योजना, और ये भी इंपॉर्टेंट है ताकि, और ये किसके अंतर्गत है, ministry of family health and family welfare के अंदर है। और साथ में उज्ज्वला स्कीम भी इंपॉर्टेंट है, ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग के कॉन्टेक्स्ट में Ministry of women and child development के अंतर्गत स्कीम है। तो these are important scheme from women, child and transgender, जहां पर चिल्ड्रन के बारे में बात की हमने, वुमेन सेफ्टी के बारे में बात की, मिशन शक्ति के बारे में बात की, प्रॉब्लम ऑफ बेगिंग में हमने स्माइल के बारे में बात की, प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान, जननी सुरक्षा योजना एंड उज्ज्वला स्कीम्स के बारे में भी हमने बात की। दूसरा है S C S T O B C। अब ये विमेन चिल्ड्रन ट्रांसजेंडर हो, S C S T O B Cs हो या D notified nomadic semi nomadic communities हो, इन सबके पास प्रॉब्लम एक जरूर है, that is the problem of skilling. इसीलिए एक स्कीम है पीएम दक्ष स्कीम, जो कि ministry of social justice and empowerment के अंदर है, जो इन चीजों को टैकल करती है, स्किलिंग की प्रॉब्लम को टैकल करती है। साथ में स्कीम और है प्रधानमंत्री अनुसूचित जाति अभ्युदय योजना, पीएम अजय योजना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट योजना है, इसके बारे में जरूर पढ़िएगा। ये ministry of social justice empowerment के अंदर है और इसका एम है to reduce the poverty of the SC communities by generation of the additional employment opportunities through skill development. इसलिए स्किलिंग की प्रॉब्लम मैंने वहां पर लिखी थी। Income generating schemes and other initiative. तो प्रधानमंत्री अनुसूचित जाति अभ्युदय योजना बड़ी इंपॉर्टेंट है, पीएम अजय योजना है किसके कॉन्टेक्स्ट में, स्किलिंग के कॉन्टेक्स्ट में, इसको जरूर याद रखिएगा। साथ में सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस, अगर S C S T O B C की सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस खराब होती है, इसलिए स्कीम का नाम है प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान, पीएम जनमान। प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान पीएम जनमान, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंतर्गत है। लॉन्च ऑन the जनजातीय गौरव दिवस 15 नवंबर, the birth anniversary of the Shri Birsa Munda, इसलिए बिरसा मुंडा भी इंपॉर्टेंट है, मुंडा रिबिलियन भी इंपॉर्टेंट है और प्रधानमंत्री जनमान योजना भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये स्कीम भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। It was announce in the union budget 2023-2024। Current affair का कॉन्टेक्स्ट हो गया, लॉजिक भी समझ में आ गया। और ये एम्ड किस पर है? It is aim to improve the socio economic condition of the PVTG. PVTGs are very much important, please जरूर पढ़ के जाइएगा। By saturating PVTG households and habitations with the basic facilities such as safe housing, clean drinking water, sanitation, electricity, road and telecom connectivity, etc. तो पीएम जनमान योजना बड़ी इंपॉर्टेंट है। जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मैंने कुछ लिख भी दिया, लेकिन सारी स्कीम के बारे में यही कहूँगा आप मिनिस्ट्री और ऑब्जेक्टिव थोड़ा सा पढ़ ले, क्राइटेरिया थोड़ा सा पढ़ ले, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पर इतना ही पढ़ना पड़ेगा, ज़्यादा पढ़ना नहीं पड़ेगा। तो S C S T O B C में प्रॉब्लम स्किलिंग में हमने पीएम दक्ष देखा, पीएम अजय देखा और सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन में हमने पीएम जनमान देखा। जब आप इसकी एक्टिव रिकॉलिंग करेंगे तो ये तुरंत एक्टिव रिकॉल हो जाता, बहुत दिक्कत नहीं आती है। Now third is denotified nomadic and semi nomadic communities, और यहां पर इनको भी प्रॉब्लम है स्किलिंग एंड एम्पावरमेंट की, इनको स्किल देना है, इनको एम्पावर करना है, और इसलिए स्कीम का नाम है seed scheme, scheme for economic empowerment of the denotified nomadic and semi nomadic communities scheme, seed scheme. ये इनके ये इनके इकोनॉमिक एम्पावरमेंट को करेगी। साथ में free coaching for competitive exams मिलेगा इनको, यहाँ पर फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलेगा और हेल्थ इंश्योरेंस भी मिलेगा। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है पीएम SEED scheme, scheme for economic empowerment of denotified nomadic and semi nomadic communities scheme, ये इंपॉर्टेंट स्कीम है, सीड स्कीम के बारे में जरूर पड़ेगा। साथ में ओल्ड एज वालों के लिए क्या है, उनके वेलफेयर के लिए क्या है, राष्ट्रीय वयोश्री योजना है, जहां पर जो मिनिस्ट्री देख रही है वो है ministry ministry of social justice and empowerment. तो राष्ट्रीय वयोश्री योजना के बारे में जो पढ़िएगा ये ओल्ड एज के लोगों के वेलफेयर के लिए। साथ में स्ट्रीट वेंडर एक वनरेबल सेक्शन है और इनके पास सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, इनको लोन्स नहीं मिलते, लोन मिलते भी हैं तो अफोर्डेबल नहीं मिलते हैं। तो अफोर्डेबल लोन के लिए क्या किया गया है, सोल्यूशन है पीएम स्वनिधि, जहां पर गवर्नमेंट मदद करेगी, कोलेट्रल फ्री यानी कुछ भी गिरवी रखने की जरूरत नहीं है, collateral free loan with interest subsidy, यानी अगर बैंक सेवन परसेंट सब्सिडी मान रहा है तो अगर इंटरेस्ट सब्सिडी सबवेंशन का मतलब होता है कि गवर्नमेंट अगर बैंक सेवन परसेंट मांग रहा है तो गवर्नमेंट कहेगी चलो चार परसेंट मैं दे देता हूं, तीन परसेंट तुम देना, तो चार परसेंट का सपोर्ट जो गवर्नमेंट देती है उसे बोलते हैं इंटरेस्ट सब्सिडी दे रही है government. Yes, I hope you got the point. तो PM Svanidhi, PM Svanidhi is under the ministry of housing and urban affairs. तो ये स्कीम हो गई है स्ट्रीट वेंडर्स के लिए। तो I hope आप समझ गए कि सोशल प्रॉब्लम्स हमने देख लिया, हमने वनरेबल सेक्शन को भी देख लिया। Now the last is miscellaneous, जहां पर इलेक्टो इलेक्शन रिफॉर्म के बारे में, इलेक्शन रिफॉर्म एक एरिया है जहां पर इलेक्शन में बहुत ढेर सारी रिफॉर्म लेने की जरूरत है और इलेक्शन ईयर है इसलिए स्कीम बड़ी इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है, जिस सॉफ्टवेयर का नाम है एक्चुअली इंकॉर सॉफ्टवेयर। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है। Election commission of India design in house software for complete candidate and election management through INCORE. It is end to end application for returning officer to digitalize the votes polled, tabulate the round wise data and then take out the various statutory reports of counting through this, and various departments like fire, education, uh, police, environment, etc. give no objection certificate for holding rallies, road shows, etc. to political parties or candidates. तो इनकोर सॉफ्टवेयर है, इलेक्शन रिफॉर्म में थोड़ा सा मदद करेगा, चीज़ों को डिजिटलाइज करने में मदद करेगा और इलेक्शन कमीशन को स्मूथ इलेक्शन कंडक्ट करवाने में मदद करेगा ये इनकोर सॉफ्टवेयर। इस कॉन्टेक्स्ट में बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो these are the schemes जो एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से बड़ा इंपॉर्टेंट है। एक बार ओवरव्यू कर लें क्या आप सब मेरे साथ, दो मिनट लगेगा, दो मिनट मेरे साथ रिकॉल करिए। बताइए भाई, अगर परफॉर्मेंस में प्रॉब्लम है, परफॉर्मेंस को मॉनिटर करना अर्बन लोकल बॉडीज के तो कौन सा है, आईना डैशबोर्ड है। दूसरा, अगर एग्रीकल्चर में चले तो फार्मर की इनकम पीएम किसान, अगर मानसून डिपेंडेंट एग्रीकल्चर है पीएम किसान कृषि सिंचाई योजना, इरेटिक क्लाइमेट है, नो इंश्योरेंस है तो फसल बीमा योजना, फार्मर्स वर्किंग कैपिटल कम है, लोन चाहिए उन्हें तो किसान क्रेडिट कार्ड, लैंड का इशू है तो स्वामित्व स्कीम है कि स्वामी हो तो उस लैंड के, तो लैंड का सर्वे करवाएंगे और उस लैंड को गिरवी रखकर आप जो है आ, क्या ले सकते हैं, आप लोन भी अवेल कर सकते हैं। एनर्जी की प्रॉब्लम है तो पीएम कुसुम। अब आते हैं मैन्युफैक्चरिंग पर, अगर प्रोडक्शन बढ़ाना है तो पीएलआई डीएलआई, अगर मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल में जाएं तो टेक्सटाइल का प्रोडक्शन बढ़ाना है तो पीएम मित्रा पार्क्स होते हैं, national technical textile, Kasturi cotton Bharat हो गया। एमएसएमई में जाते हैं तो वर्किंग कैपिटल यानी क्रेडिट की अवेलेबिलिटी में प्रॉब्लम है तो रैंप स्कीम हो गया जहां पर क्रेडिट की अवेलेबिलिटी करवाएंगे, मार्केट भी देंगे, बेटर गवर्नेंस देंगे। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम है जहां पर हम सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को प्रमोट करेंगे, क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी SCHEMES है जिस जिसमें हेल्प किया जाएगा। यस, थर्ड is कैसे हम ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज को रीजनरेट करें, उसके लिए Sphurti scheme for fund for generation of traditional industries, जहां पर हम ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज के कॉम्पिटिटिवनेस को बढ़ाएंगे, इनकम को बूस्ट करेंगे। वेस्टेज की प्रॉब्लम है तो zero defect zero effect certification scheme. Holistic support देना है तो पीएम विश्वकर्मा स्कीम हो गया। मार्केट अगर चाहिए तो गवर्नमेंट भी मार्केट प्रोवाइड कर रही है by GeM, government e market place के थ्रू, जहां पर 25 प्रोक्योरमेंट एमएसएमई के थ्रू, और ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंतर्गत है। एक्सपोर्ट प्रमोट करना है तो one district one product, ministry of commerce. Infrastructure को बूस्ट करने के लिए, कोऑर्डिनेशन बढ़ाने के लिए पीएम गतिशक्ति, नॉर्थ ईस्ट को डेवलप करने के लिए पीएम डिवाइन, फाइनेंसिंग को इंप्रूव करने के लिए national monetisation pipeline, DFI, bank अपना एनपीए कम कर रहे हैं, अपना कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो बढ़ा रहे हैं, और हम एनबीएफसी को भी प्रमोट कर रहे हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर को फाइनेंस कर सके। एंड पावर में देखें तो क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन के लिए उत्प्रेरक माहिर स्कीम हो गया to leverage the emerging technologies. Power availability का जो इशू सॉल्व करना है उसके लिए Pushp portal and hydrogen for heritage scheme, ताकि इंडियन रेलवे जो है रन कर सके 35, uh, trains on hydrogen, and this is under the ministry of railway. देखो कितनी जल्दी रिकॉल हो गया, एक मिनट और रुकना। सर्विसेज में, सर्विसेज में एजुकेशन में पुअर क्वालिटी स्कूल है PM Shri, Manodarpan portal for psychological support to students, teachers and families. Health में आयुष्मान डिजिटल भारत डिजिटलाइजेशन के लिए, quality medicine at affordable price के लिए पीएम जन औषधि योजना, यहाँ पर विमेन की हेल्थ के लिए पीएम उज्ज्वला योजना, डिजास्टर हॉस्पिटल बना रहे हैं one of its kind, world का पहला डिजास्टर हॉस्पिटल आरोग्य मैत्री क्लब, बड़ा इंपॉर्टेंट है प्रोजेक्ट, बीस में इंपॉर्टेंट हो गया। साथ में यहाँ पर वाटर के लिए mission Sujalam and Jal Jeevan mission important है। अब आते हैं सोशल प्रॉब्लम्स में। सोशल प्रॉब्लम है मैनुअल स्केवेंजिंग की प्रॉब्लम है, डेथ रिलेटेड प्रॉब्लम है तो नमस्ते स्कीम हो गया। साथ में क्राइम की प्रॉब्लम है तो auto national automated fingerprint identification system NAFIS NAFIS लगा दिया गया है यहाँ पर। आइए वनरेबल सेक्शन की तरफ चलते हैं। तो वनरेबल सेक्शन में अगर वुमेन, चिल्ड्रन एंड ट्रांसजेंडर की तरफ चले तो पहले अगर चिल्ड्रन की तरफ चले, जो मिसिंग है, जो ऑर्फन है, जो अबेंडेंट है, उनके लिए मिशन वात्सल्य है, पोषण भी, पढ़ाई भी, ये SCHEMES हैं। विमेन की सेफ्टी के लिए मिशन शक्ति है, प्रॉब्लम ऑफ बेगिंग को सॉल्व करने के लिए स्माइल स्कीम है। साथ में प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान, जननी सुरक्षा योजना, उज्ज्वला स्कीम भी है जहां पर विमेन को सपोर्ट दिया जाएगा। प्रॉब्लम ऑफ स्किलिंग है इसलिए पीएम दक्ष स्कीम है। साथ में प्रधानमंत्री अजय स्कीम है अनुसूचित जाति अभ्युदय, अ, योजना के अंतर्गत। यहां पर हम क्या कर रहे हैं, हम पॉवर्टी को रिड्यूस कर रहे हैं एससी कम्युनिटीज में by generating the additional employment opportunity through skill development and income generating schemes and other initiatives. तो यहां पर स्कीम है पीएम अजय। साथ में सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस इनकी खराब है इसलिए प्रधानमंत्री जनमान जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान, यहां पर बिरसा मुंडा के बारे में भी बात की थी हमने। D notified nomadic semi nomadic communities के लिए स्किलिंग करना, उनको इंपावर करना है, इसलिए सीड स्कीम बड़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है। साथ में ओल्ड एज के लिए राष्ट्रीय वयोश्री योजना है और स्ट्रीट वेंडर्स के लिए पीएम स्वनिधि स्कीम है, जहां पर उनको अफोर्डेबल लोन्स प्रोवाइड करेंगे। एंड साथ में लास्ट में मिसलेनियस में इलेक्शन रिफॉर्म के लिए इनकोर सॉफ्टवेयर है। मैंने आपसे कहा था जैसा कि 4 मिनट में पूरा रिवाइज हो गया, ये 39 मिनट्स में आपने ये हमने शुरू किया था एंड 43 44 मिनट्स में ये पूरा कंप्लीट हो गया। I hope you understood कि ये SCHEMES इंपॉर्टेंट है, इनके मिनिस्ट्री, इनका ऑब्जेक्टिव, इनके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। 500-600 स्कीम पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर मैं आपको बोल रहा हूं कि 2023 में 100% हिट रेट था जो स्कीम मैंने आपको जननी सुरक्षा योजना कहा था वो यहीं से पूछा गया था। That means these schemes are important जो मैं आपको बताता हूं। अब देखिए ऐसा हो सकता है कल के दिन कुछ और पूछ ले, पर मेरी पूरी कोशिश यही थी कि मैं इस वीडियो के थ्रू बता सकूं कि these are the most important schemes जहां पर यूपीएससी एग्जामिनर का फोकस रहेगा। कई जगह तो मैंने RATIONAL और ऑब्जेक्टिव बता के ये चीज प्रूव भी करने की कोशिश की है कि ये SCHEMES और you know initiatives important हैं एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से। अगर ये मेहनत आपको अच्छी लग रही है, अगर वाकई में अच्छी लग रही है, एक लाइक कर सकते हैं, मुझे कहना नहीं चाहिए, आप शेयर कर सकते हैं, अपना फीडबैक कमेंट के थ्रू दे सकते हैं, अपना प्यार दे सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल को दूसरे लोगों तक पहुंचाने में मेरी मदद भी कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। सब कोई ग्रो होना चाहता है, आप भी ग्रो होना चाहते हैं, प्री क्वालिफाई करना चाहते हैं, मेंस क्वालिफाई करना चाहते हैं, इंटरव्यू क्वालिफाई करके रैंक लाना चाहते हैं, ऐसे एक टीचर बहुत लोगों की मदद करने के लिए आपसे कहता है वीडियो को शेयर जरूर करें। Thank you, नमस्ते, जय हिंद, अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए।